सोर्गी पिता और एश्यू मस्य और पवितर आत्मा के नामसिय आम से, आमैं पवितर आत्मा मेरेको बल दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमैं सोरगी पिता मैं इश्व मस्य के नाम से प्रात्ना करता हूं मेरे को बल दे आपका प्रचार करने को आमेन पोविद रात्मा जो लोगे वीडियो सुनकर देखकर आगे दुसरों को बेचते हैं वाइरल करते हैं उनको हमेशा बेचने के लिए बल दे आपका प्यार दे और 24 फेबरोरी की 2021 में परमिश्वार का जैसा सुचता हूं कि जो लोगों ने प्रचार सुन लिया पोवित्र हो गए और एकशु मस्य का जैसा कारे कर रहे हैं माती आठ नौव क्योंकि मैं भी परादिन मनुष्य है और सिपाई मेरे हाथ में है और जब एक से कहता हूं जा तो वो जाता है और दुसरे को की आ तो वो आता है और अपने दास से कहता हूं कि ये कर तो वो करता है ये सुनकर येशु ने अचमबा किया और जो उसके पिछे आ रहे थे उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूं कि मैंने इसरायल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया और मैं तुमसे कहता हूं कि बहुत तेरे पुर्व और पस्चिम से आकर एविश्यम और इजायक और याकुब के साथ सवर्ग के राज में बेटेंगे अभी जिसका यह आदमी बिमार था यह बड़ा जो आदमी था आम ने देखा कि यह सुबेदार था और इसका जो नोकर काम कर रहा तो बिमार था और यह सुबेदार बोले तो इतना दम वाला इंसान है यह पुरा गाउं का बड़ा आदमी है गाउं पुरा यह सामबालता है तो इसके पास बहुत लोग शिपाई काम करते है तो जो एक संदेश जेता यह जो काम करने को कहता यह सब लोग कर डालते और करना इस परता क्योंकि यह गाउं का सबसे बड़ा पद वाला आदमी है तो यह सुनने के बाद सुबेदार इतना बड़ा आदमी इतना ताकत है उनके पास यह सुनकर फिर भी सुबेदार होकर भी एशु मसी का बात मानता है एशु मसी की ताकत और प्यार जानता है तो इतना होकर इतना बड़ा आदमी भी होकर एशु मसी पर भरवसा किया कि इनका जो काम वाला जो आदमी है वो ठीक हो जाएगा बिना एशु मसी उनका गर जाके इतना बड़वसा ये सुबेदार का एशु मसी पर हुआ था तो अभी आम लोग इधर एशु मसी क्या बोलता ये देख लिया आम लोगों ने कि एशु मसी ने बोला कि पुरा जेरुजालेम पुरा इस्रेयल में में एशा विश्वास देख नहीं विश्वास नहीं पाया एशा विश्वास और बाइबल ने भी ये लिखा है जाके देख ले गुगल पे जब इशु मसी तिसरे दिन के बाद वापस जिन्दा होके ये इदर उसके चेलें के पास आता है तबी एक ये तॉमस करके नहीं था उदर तो उसने बोला मैं मानता नहीं कि इशु मसी आया था मेरे को उसके गाओं में उंगली डाल के देखने का है कि ये सही एशु मसी है या कोई भूत वगारा है तो एशु मसी ने तबी बोला वापस आके तॉमस को मिला और उसको तॉमस को बोला कि जबी सब थे दुसरे बार जबी एशु मसी आया था तॉमस भी था तो एशु मसी ने बोला कि जो बीना देखके जो मेरे पर बरवसा करता है वो लोग सही मेरे को मानता है मेरे उपर बरवसा करता है और वैसाइच इंसान अच्छा जिन्दगी पाएगा इस दुनिया में और आकेर में वो इंसान सोर्ग में जाएगा सोर्ग एसा लोगों का है तो आमको भी अभी आमने भी एशू मसी को देखा नहीं लेकिन आमने एशू मसी का प्यार और खबर और एशू मसी को आमने महसुस किया क्योंकि पुरा बाइबल में एशू मसी का प्यारी लिखा हुआ है और जो हम ये बाइबल से पढ़कर जो हम बोलते है वो सब अभी हो जाता है और सब चमतकार अभी हो जाते है तो एशू मस्य ने जो लोग उनके आजूब आजू में था सब लोग जो इकटे हुए थे सब लोग आगे भड़ रहे थे सुभेदार के गर को जाने को उनको बोला कि मैंने इसा विश्वास इस्राइल में भी नहीं देखा तो ये जो एशू मस्य के पीछे भाग रहे थे इतने लोग एशू मस्य के साथ प्रचार सुनने को जा रहे थे तो एशू मस्य ने लोगों को बोला कि अभी देखो आजू-बाजू वाले लोग आमारा देश से जो नज़दिक देशे दूर के देशे ये देशों का भी लोग इधर सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाहर का भी सोर्ग में आप आएगा लेकिन जो लोग आम बोलते हैं कि ये इस्राइली लोग बोलते हैं कि आम परमिश्वर के लोग है परमिश्वर के आम प्यारे लोग है एसे लोग नरग में जाएंगे एसे लोग को दूख संकस्ट बीमारी होएगी तो ये एश्यू मसी ने दोर आमको बारा में बोला माती आठ बारा कि जो लोग सोचते हैं कि आम लोग परमिश्वर के हैं जो हम कैतलिक सोचते हैं कि हम कैतलिक एश्यू मसी ने बनाया है कैतलिक दरम और हम एश्यू मसी का दरम वाले लोग है तो इसे लोग बोलता है एशू मसी कि ए लोग बिमारियां संकस्ट और लाचारी भरबादी ये पाएंगे और आखिर में नरग में जाएंगे और इससे पहला क्या बोला 11 में कि दुसरे लोग जो अभी ये प्रचार जो चल रहा है ये सिर्फ नाम मेरा है शकल मेरी है लेकिन ये प्रचार परमेश्वार कर रहा तो ये प्रचार सुनकर दुसरे लोग जो कैतलिक नहीं है वो सुनकर उनको चंगाई पाने के लिए वो लोग सुनकर ये लोग कैतलिक बन जाएंगे और ये लोग मेरे जैसे करेंगे और कैतलिक लोग उदर चरे जाएंगे और दुसरे लोग इश्व मस्य बोल रहा है चंगाई पाएंगे और सुर्ग में ये लोग जाएंगे जो पहले से जनम से कैतलिक नहीं थे वेशे लोग इदर सुवर्ग में जाएंगे एसा बोलता है शुमसी और कैतलिक कैतलिक करके गुम रहे हैं वो लोग नरग में जाएंगे सिदा सिदा लिखा है इदर 11 और 12 में तो अब इक कैतलिक को यह सोचने की बात है अगर आपको मेरा वीडियो पहली बार मिला गलती से आप आ गया यह शायद आपने टाइटल देखा और तामनेल देखा उसमें से आपको लगा कि कुछ चंगाई शायद मेरेको मिलेगी तो आप लोग यह मेरा वीडियो में आया तो जल्दे से जल्दे description में जा ये वीडियो कटम होने के बाद और अभी का अभी पवितर बंजा इसे में आपका बला है दुसरों को आपके गर वालों को ये वीडियो मत दे मत बोलो कि तियागो देखो तुमारे बात बोल रहा है तुम पवितर बंजा नहीं जिसको वीडिय पवितर बंजा और मेरे जैसा कार्रे करने को शुरू कर आज से ये इच पुरा दिन गर में डालके रख 24 गंटा गर में डालके रख और कल से रोज देखते जा 24 गंटा गर में डाल और लिख दे और ये मेरा 30 मिनट का जो प्रचार है वो 5-10 मिनट में भी आपका मूसे और यूटूब पर आफलोड करेगा तो आपको आपका खुद खा जीवन में पहली चंगाई आएगी आपकी विमारी टिक हो जाएगी सब कष्ट और लाचारी और सब जो गलत चीज़ें आप कर रहा है ये सब आपने आप खतम हो जाएगा तो जो कैतलिक को वीडियो पहली बार मिल रहा तो आज का आज पहला पवित्र कैतलिक बन जा और कैतलिक नहीं है उसको वीडियो मिल गया तो तुमको पहला कैतलिक बनना पड़ेगा और कैतलिक बनने का वाद पवित्र कैतलिक बन जा आपका नजदिक का कैतलिक चर्च में जा उदर पादरी आपको कैतलिक बनने का तरीका रस्ता दिखाएगा तो यह सा राज चलता है परमेश्वार का चंगाई में आमको आगर बाग लेने का है आमको चंगाई लेके पुरी जिन्दकी तक आगर जिने का है तो अमारा मन यह सा है तो आमको पवित्र कैतलिक बनना ही पड़ेगा कोई भी हो जाए, Catholic हो जाए, या ना Catholic इंसान भी हो जाए, उनको सबको आमको पविदर Catholic बनना इच पड़ेगा, और दुसरा इरादा, दुसरा रास्ता नहीं है, पतली गली से निकलने का और कोई रास्ता नहीं है, सिर्फ एक सिदा सिदा रास्ता है, जो Bible में लिका है, ही सत्त है में रास्ता है और में जीवन है तो जो अभी आप बिना पवितर कैटलिक होके आप लोग जी रहा है और जीवन नहीं है यह जानवार का जैसा जिन्दगी है वो ऐसा जानवार भी वैसा ही करते है अगर आपको जिना है तो एशु मसी का जैसा जिना है हर इंसान को और कोई रास्ता नहीं है तो इदर 11 और 12 में कौन इंसान चंगाई पाएगा और कौन इंसान दोखा खाएगा यह पराबर साफ साफ इदर एशु मसी ने बोल चुड़ा है तेरा और एशु ने सुबेदार से कहा जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिये हो और उसका सेवक उसी गड़ी चंगा हो गया तो अभी जैसा एशुबेदार ने सोचा था बिना इशु मसी मेरे गर आके बिना आके मेरा नोकर टिक हो जाएगा इसका सेवक बोलते है वैसाइच टिक हो गया एशु गया नहीं गर पे फिर भी उसका सेवक टिक हो गया क्योंकि एशु मसी इसको सुबेदार को बोला जैसा तेरा विशुवास है वैसा ही तेरे लिए हो तो आमको आभी कैटलिक को बिमारी है और ये बिमार कैटलिक चंगाई पाना चाहता है तो इसको क्या करने का इसको पहला पवितर कैटलिक बनने का ये सब कुछ कर देखा वो दुसरों को चंगाई देना मांगता है कौन बिमार कैटलिक है वो जबी वो दुसरों को चंगाई देगा, दुसरों की बिमारियां इनके आज सर टिक होएगी, तभी इसकी बिमारी टिक हो जाएगी कौन जो आभी बिमार कैतलिक है वो इधर उधर बठक रहा है ये वो इंसानों के पास जा रहा है सांतों से मांग रहा है मार्याम से मांग रहा है कुरूस से मांग रहा है इनकी बिमारी अगर टिक होने का कुछ भी एक शकता है टिक हो सकता है तो ये कीचे तरीके से जैसा मैंने अब इच कहा कि ये कैतलिक को पहला पवित्र बनना पड़ेगा प्रचार करना पड़ेगा और दुसरों का बिमारियां टिक करना पड़ेगा तब इच इसकी बिमारी टिक हो जाएगी जैसा ये सुबेदार ने सोचा उसके मन में कि एशुब मसी गर पर आने का जरूरत नहीं है एशुब मसी ने बोला कि ये टिक हो जाएगा इतना ही बोलेगा तो काफी है ये टिक हो जाएगा मेरा सेवक और इशुब मसी ने बोला जैसा तेरा सोच है जैसा तेरा विश्वास है वह साइच हो जाएगा आपके लिए तो हर कैटलिक को पहला मेहजूस होना मांगता कि आँ चंगाई अभी भी जो बाइबल में इशुब मसी ने किया वो अभी भी हो रही है चमतकार अभी भी हो रहे है एशा नहीं कि इस डॉक्टर इच मेरा ओपरेशन करे तब इच में टिक होई जाएगा नहीं जो इशुब मसी ने करके दिखाया वो आज भी हो रहा है कभी जबी तेरे को मेहजूस होएगा जबी तू आँकों से देखेगा तू सुनेगा कि जिसको तुमने फ्रैचार किया था वो लोग आगे जाके उनकी बिमारियां टिक हो गई तब इच तेरे को विश्वाश आएगा और तेरी बिमारियां टिक हो जाएगा यह तरीका है दूसरा तरीका नहीं यह इधर कोई में तुम लोगों को ब्लैक मैजिक जादू यह करने को नहीं सिखाता यह सिर्फ एशु मसी ने किया वो हम करने का यह तरीका दुनिया में बराबर चलता है और हमेशा के लिए यह तरीका चलेगा चंगाई पाने के लिए और चमतकार होने के लिए और दूसरा इस दुनिया में काला जादू और दूसरा जादू कुछ भी नहीं चलेगा वो सिर्फ इंसान का बरबादी करेगा उनसे इंसान का अच्चाई नहीं होती है, चंगाई नहीं मिलती है, काला जादू से सिर्फ बरबादी होती है तो इनसान को अगर बिमारी से बचने का है बिमारी दूर करने की ये बच्चों को बिना बिमारी बच्चों को बड़ा करने का है बिना बिमारी बच्चा पेदा होना माँगता है तो एक इस तरीका है कि आप पहला पवितर हो जाए और दुसरों को चंगाई करते जाए हर इंसान को दुनिया में बिमारी है नहीं तो कुछ ना कुछ तो मसला है हर इंसान की जिन्दगी में है तो इस सब मसले आम टिक करके लोगों को देना मांगता है तब इच आमारे घर में शांती आएगी प्यार आएगा और बिना बिमारी आमारा जिवन और आमारा घर चलेगा दुसरा इसमें कुछ भी तुम सोचो मत पैसा देखे करेगा हस्पिटल में जाके करेगा आपरेशन के जाके करेगा ये सिर्फ एक थोड़ा ठाइम के लिए तुमारा जिवन उससे चलेगा अगर हाट आटक हो गया तो पहला करेगा एंजियोप्लास्टी उससे आपको 10 साल मिलेगा उसके बाद वापस नर्स गट होएगा बंद होएगा तभी दुसरा आटक आएगा तभी बोलेगा डॉक्टर अभी तुम बाइपास कर ले और उसके बाद और 10 साल मिलेगा कितना हो गया बिस साल हो गया पचास पर अटक आया तो सत्तर साल के बाद आप बस मिट्टी में तेरा मिट्टी हो गया 70 साल में अगर आप पवित्र होता था 50 साल पर आपको एटेक आया था तब आप पवित्र होता था तो आपको बिना ओपरेशन भी आप बिल्कुल ठीक होता था यह जो ब्लोक हुआ था आपका नर्स डॉक्टर बोलता था चेकिंग करने के बाद बोलता था कि तेरा नर्स पुरी-पुरी अभी खुल गई है तेरेको बाइपास भी नहीं मांगता तेरेको एंजियोप्लास्टी भी नहीं मांगता तो आप यह पवित्र होके दुसरों को जब सिकाता था तो आपका नसे खुलती जाती थी पुरी साफ होती जाती थी और आपको लंबा जिवन एक सो साल के उपर एक सो बीस साल तक लंबा जिवन आपको मिलता था लेकिन आपने सोचा कि मैं पैसों से ओपरेशन करे उससे आपको दस साल मिला दुसरा हाट अटेक में जाता था तो दस साल में आप मर जाता था एंजियोप्लास्टिक करने के टाइम करने के बाद दस साल के बाद आप मर जाता था उधर आपको बाइपास करना ही पड़ता है हाट एटक आएगा तो बाइपास सरजरी करनीच पड़ती है एंज्योपलस्ट किया तो भी दस साल के बाद आपको और एटक आएगा और उसके टाइम आपको बाइपास करना ही पड़ेगा नहीं तो आपकी मौत हो जाएगी और बाइपास के बाद आपको डॉक्टर 10 साल का गैरेंटी देगा तो ज्यादा से ज्यादा आपको अटेक के बाद 20 साल मिलेगा तो आपको तो अगर आच्ची जिन्दगी चाहिए बिना संकर्ट, बिना उपरेशन, बिना मुश्किल, बिना कोई मुसीबत आपके घर में, आपके खुद के जिवन में आपको चाहिए तो चंगाई एकी बात से आ सकती है, आप पवित्र कैतलिक बननाईच पड़ेगा और कोई भी इलाज नहीं है, दुसरा कोई भी रास्ता नहीं है सब एक गलत लोग जो प्रचार कर रहे हों बोलते हैं तुम पड़ो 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 बाइबल पड़ो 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 यह पड़ते पड़ते तुम मर जाते यह डोंगे लोगे चोर लोगे यह पूरा जो यूटुब पे जो चला है प्रचार करने का यह दुसरा क्रिस्टेन का जो चल रहा है वो सब ढोंगी लोगे वो पैसा इकटा करा है उनके बच्चों उनके परिवार के लिए उनका बलाई के लिए जैसा जूस लोग करता था एशु मस्डी के टाइम जूस लोगों ने किया इसराल में उनका परिवार चे पादरी बनते थे पादरी का इच परिवार में पादरी बनते थे लोगों का ये दसवा गुना काम का ये लोग खा लेते थे इतना इनके ये लोग आमीर हो गए थे एसा ये जो क्रिश्टेन का ये यूटूब पर प्रचारां चल रहा है उनका पैसा लोग तो आमको इदर एशु मस्य आमको इदर क्या बोल रहा कि यह सा जो इनका विश्वास है सुबेदार का वह सा विश्वास हर इंसान का होना चाहिए बले तो बले तो अभी पहला पवित्र कैतलिक का बनना चाहिए और इशा विश्वास हमारा पवित्र कैतलिक का बनेगा तो आम मारे पास इतना सारा लोग आएगा चंगाई पाने के लिए कैतलिक के पास पवित्र कैतलिक के पास तो मेरा यह प्रवचन है वो कैतलिक के लिए है दूसरों लोग तो दूर हो गया उनको पवित्र बनते बनते एक साल तो लग जाएगा जाओ चर्च में पादरी के बाद जाओ रेजिस्टर करो ये पड़ो उनको तो एक साल कैसा भी बित जाएगा जबी ये लोग बाप्तिजमा लेगा कैतलिक बनने के लिए लेकिन आमको कैतलिक को अभी का अभी ये मोका है अभी का अभी 5-10 मिनिट में पवित्र होने का इतना आसान है आमको तो दुसरों को भी ये चंगाई पाने के लिए चाहिए उनको कैतलिक बनके ये जो बाप्तिजमा लेते हैं वो उससे ही पवित्र रेकर उनको बोलेगा कि ये पवित्र हो गया जब ये बाप्तिजमा लेगा वो इस टाइम से ये लोग गलती करना सब को माफ करना पड़ेगा गलती करना बंद करना पड़ेगा सब को माफ करना पड़ेगा जब जो कैतलिक नहीं है पहली बार बाप्तिजमा ले रहा है तब इच ये लोगों ने दूसरों को पूरा बक्ष के प्यार से चलना पड़ेगा और तब इच पहले दिन का बाप्तिजमा से ये लोग पवितर बन जाएंगे तो एक साल के आंदर जैसा ये गाउं का किदर का गाउं का है वो पादरिक लोग बोलेगा कितना जल्द से जल्द ये कैतलिक बन सकता है वो गाउं का पादरिक उपर है कितना जल्द इनको सिखाएगा और क्या बाइबल क्या क्या ये बाइबल से पढ़ना पड़ेगा सिखना पड़ेगा वो हर गाउं का पादरी के उपर है मैं बोलता ज़्यादा से ज़्यादा एक साल लगेगा लेकिन गाउं का पादरी का जो वो अगर उसके पास वक्त है उनके गाउं में सिखाने का लोगों के पास वक्त है मोबाइल पे, फेस्बुक पे और किदर भी इसके WhatsApp लाइव पे YouTube लाइव पे जाके ये लोग सिखा सकते इंसान को जो Catholic नहीं है उनको परवितर हों Catholic बनना मांगता है उसको बनने का है परवितर Catholic बनने का है तो ये पादरी के पास जाके पादरी को बोल सकते मेरे को तोड़ा जल्दी बनने का है तो पादरी ज्यादा से में हर अभी इस्टर आएगा तो इस्टर के टाइम इदर हर साल कैतलिक बनाते हैं इदर हर साल एक बार अगर आप दुसरे गाउं में है तो जल्दी बन सकते हैं मेरे को मालूम है दुसरे गाउं में तीन चार महिने में कैतलिक बन सकता है वो पादरी के ओपर है कितना जल्दी आपको यह जो कैतलिक बनने का तरीका है कितना जल्दी वो कतम करते हैं आपको कितना जल्दी सिखने को बोलते है वो सब हर गाओं का चर्च का पादरी के पासे कितना जल्दी आपको कैतलिक बनाएं और जितना जल्दी आप कैतलिक बन सके उतना जल्दी हो सके उतना अच्छा है नहीं तो शेटान आपको कभी भी जिन्दा मार सकता है नहीं बनेगा तो सिधा नरग में जाएगा और दुसरा रास्ता नहीं है स्वर्ग में जाने का भी रास्ता एकी चे जो एशु मसीने बोला में च रास्ता है और दुसरा रास्ता नहीं है तो जल्दी सोच ले अभी का अभीच कैटलिक है तो मेरा डिस्क्रेप्शन में जाके अभी का अभिश पवितर कैतलिक बन जा और आपका विश्वास सुबेदार का जैसा होने दे आपके हातों से परमेश्वार ये चंगाई देता है, चमातकार करता है ये देखने के बाद आपका विश्वास हो जाएगा परमेश्वर के उपपर और ये विश्वास से आपको चंगाए मिलेगा इधर बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे, शुक्रिया एश्व मसी, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्ग पिता, आमें आभी आम प्रात्ना करेंगे स्वर्ग पिता और एश्व मसी और पवित्र आत्मा के नाम से, आमें स्वर्ग पिता मैं आपका प्यारा पुत्र एशुम मसी के नाम से प्रातना करता हूँ यह यूट्यूब लाइब पे इंसान है उसको और उसका पुरा परिवार को और आगे जो लोग यह देखेगा यह सुनेगा उनको और उनके परिवार को पुरे लोगों को कोवीड बिमारी से बचा कर रख कोवीड बिमारी लोगों से दूर कर और कोई भी बिमारियां यह लोगों के जिवन में है बदन में है वो सब टिक कर सब चंगाई ये लोगों को दे और इनका काम दंदा चाय पानी इनका सांबाल के रख इनका नोकरी पर इनका पागार बड़ा पोस्ट बड़ा और अगर इंसान नया नोकरी एक घर का बच्चे लोग नया नोकरी और जिनका काम गया है नया नोकरी डुणने को जा रहे हैं तो इनका इनको अच्छी बड़ी कमपने में इनको बहुत बड़ा ज्यादा पागार का नुकरी दे और जो लोग अभी कोविड बीमारी में देखने के बाद इनको पवित्र बनने को भी आपका प्यार और आपका बल आपकी कृपिया इनके उपर रख आमें